गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो मार्केट के अंदर हमें एक गैप डाउन नजर आ रहा है, ऐसे में अपना यहाँ पे सेलिंग करने का प्लान है। सेलिंग करने का प्लान क्यों है वो मैं आपको पहले मैं nifty का देख लेता हूँ चार्ट। तो nifty के अंदर भी हमें गैप डाउन नजर आ रहा है, तो इसमें भी हमें कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही। सेलिंग करने का प्लान ऐसे है, देखिए मार्केट के अंदर अब मुझे लगता है कि मार्केट में हमें एक अच्छा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। क्यों देखने को मिल सकता है? क्योंकि मार्केट ने कल के दिन क्या किया था, चालीस पाँच सौ के ऊपर होल्ड किया था और आज है हमारा एक्सपायरी वाला डे, और एक्सपायरी वाले डे एक आपको पीछे ध्यान होगा कि एक्सपायरी वाले दिन ही मार्केट में एक अच्छा डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुआ था पिछले टाइम। तो अभी भी ऐसा टाइम हो सकता है कि मार्केट आज के दिन हमें कुछ करता हुआ नजर आए, लेकिन अगर फिर भी देखिए गलत होने के चांसेस कहाँ पे बढ़ जाएंगे, अगर मार्केट क्लोजिंग प्राइस के ऊपर ट्रेड करना शुरू कर देता है या फिर हमारे से कोई सेलिंग का ट्रेड मिस हो जाता है तो वहां पे हम संभल कर सेलिंग करेंगे। तो सिंपल सी कहानी है, थोड़ा सा देख तो रहे हैं कि एक्सपायरी के दिन मार्केट में भी एक डाउन ट्रेंड में दोबारा से अपना मोमेंटम शुरू करे, लेकिन फिर भी अगर मार्केट कुछ अपसाइड का मोमेंटम करता है या फिर कोई ब्रेकआउट वगैरह देता है, वहां पे हम जल्दबाजी नहीं करेंगे सेलिंग की, क्योंकि देखिए मार्केट को चालीस पाँच सौ के ऊपर होल्ड इसलिए किया गया है ताकि ये बार बार देखिए ये सेलर को निकालने की कोशिश की जा रही है ना, तो हो सकता है देखिए ये मैं अजम्पशन लगा के बैठा हूं, ऐसा नहीं कि होने वाला है, लेकिन मैं ट्राई उसी के अकॉर्डिंग करता हूं जो मुझे लगता है। अगर वो मुझे चार्ट के अंदर नजर आएगा तो डेफिनेटली मैं ट्राई करूंगा। तो जस्ट वेट करते हैं मार्केट में, उसके बाद हम ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पे मार्केट ओपन हो चुका है, मार्केट हमें क्लोजिंग प्राइस के ऊपर ट्रेड करता हुआ मिल रहा है और nifty ने तो रजिस्टेंस ले लिया है। तो ऐसे केस में थोड़ा सा वेट भी कर सकते हैं और बहुत अच्छा प्राइस भी मिल रहा है। देखिए दोनों ही केसेस है यहाँ पे। अभी हमारी प्रोबेबिलिटी कम है कि हम सेलिंग में पैसा बनाएं, लेकिन प्राइस अच्छा मिल रहा है। तो थोड़ा सा अभी देखिए कैंडल निकल रहा है तो इंतजार करेंगे, अदरवाइज नहीं निकलता तो मे भी मैं अभी तक सेलिंग का ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेता। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, क्योंकि गलत होने में दस मिनट लगते हैं और सही होने में हमें तीस से चालीस मिनट चाहिए मार्केट में, तभी हम मार्केट में सस्टेन हो पाएंगे। तो थोड़ा सा इंतजार कर लेते हैं। यहाँ पे बेवजह का तो ट्रेड नहीं बनाएंगे, लेकिन एग्जीक्यूट यहाँ पे सेलिंग का ट्रेड किया जा सकता है। रीजन मैंने आपको बता रखा है कि क्यों मैं यहाँ पे सेलिंग का ट्रेड आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन थोड़ा सा ऐसा नहीं कि ग्रीन कैंडल देखा और फिर भी हम सेलिंग करते जा रहे हैं। थोड़ा सा रिजेक्शन वगैरह आने दीजिए, उसके बाद हम ट्रेड बनाएंगे यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पे हम पोजीशन बनाने वाले हैं और थोड़ा सा संभल कर काम करना चाहिए। ऐसी सिचुएशन में आपको हो सकता है मार्केट बहुत अच्छा प्रॉफिट बना के दे और हो सकता है कि आपको अचानक से निकाल भी दे मार्केट। तो दोनों सिचुएशन के लिए अगर आप रेडी हैं तब तो आप ऐसी जगह पे काम करोगे, अदरवाइज ज़रूरी नहीं कि आपको ऐसा काम करना चाहिए, क्योंकि अभी भी मार्केट में कुछ अपसाइड का मोमेंटम आ सकता है। तो प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है जहाँ पे कुछ गलत होने की, तो वहाँ पे अगर आपके पास छोटा कैपिटल है या आप शुरुआत से trading कर रहे हो, आपने अभी तक ज़्यादा मार्केट के अंदर काम नहीं किया है, तो वहाँ पे काम नहीं करना चाहिए। तो आपको थोड़ा सा सेफ खेलना चाहिए। लेकिन अभी मैंने तो पोजीशन बना लिया है, जो मुझे समझ में आया मैंने उसके अकॉर्डिंग पोजीशन बनाया। अब मुझे रिस्क और रिवार्ड के अकॉर्डिंग अपनी पोजीशन को हैंडल करना चाहिए। दूसरा कोई रास्ता नहीं है मार्केट में कि आप प्रॉफिट बना पाओगे, उसको घर ले जाओगे, जब तक आप रिस्क एंड रिवार्ड को मेंटेन करके मार्केट में काम नहीं करोगे। है ही नहीं दूसरा रास्ता। एक ही रास्ता है कि मार्केट के अंदर हम रिस्क और रिवार्ड को मेंटेन करते हुए अपने कॉन्फिडेंस को बनाए रखें कि मार्केट में हमें काम करना आता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपनी सेकंड पोजीशन बनाएंगे। <clears throat> सिक्स हंड्रेड क्वान्टिटी यहाँ पे भी बाय कर लेते हैं। उसके बाद अपना nifty ऑलरेडी हमें वीक नज़र आ रहा है, सिक्स हंड्रेड क्वान्टिटी यहाँ पे बाय कर लेते हैं। तो अभी मार्केट में अपना थ्री थाउजेंड फोर थाउजेंड के अराउंड लॉस नज़र आ रहा है। तो देखिए बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि ये सेफ ट्रेड है, थोड़ा सा है कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रॉफिट भी हो सकता है और अचानक से हमें लॉस भी नज़र आ सकता है। मार्केट के अंदर जो सोच रहे हैं वो हो सकता है, लेकिन वो पता नहीं कि अभी एग्जीक्यूट हो, अभी वो काम हो, थोड़ा टाइम भी ले सकता है, मार्केट में हमारा एसएल भी खा सकता है। तो दोनों बातें के लिए आपको रेडी रहना चाहिए कि आप यहाँ पे पैसा लगाने के लिए आए हो तो क्यों लगा रहे हो, आपके माइंड के अंदर क्या चल रहा है, मार्केट के अंदर क्या चल रहा है, तब जाकर आपको काम करना चाहिए। तो मैं आपको क्या बता रहा था कि हम यहाँ पे सेलिंग साइड का ट्रेड क्यों बना रहे बना रहे हैं, क्योंकि वेडनेसडे के दिन मार्केट ने क्या किया, कंप्लीटली सेलर को तंग किया है। जो भी सेलिंग करना चाहता हो ये मार्केट ने निकाला है। तो ये लग भी रहा था कि ऐसा कुछ मार्केट कर सकता है, क्योंकि गैप अप वहां पे बहुत अच्छा ओपन हुआ था। अब था एक्सपायरी वाला डे। तो वैसे तो देखिए एक्सपायरी वाले डे मैं नहीं मानता कि ऐसा मोमेंटम करेगा, लेकिन जब मार्केट ने नेगेटिव मोमेंटम की शुरुआत की, आपको देखना होगा कि वो एक्सपायरी वाला दिन था, उसके बाद हमें मार्केट में एक बहुत अच्छा टॉप देखने को मिला और मार्केट कंटिन्यू गिरावट करता ही गया। तो ऐसी सिचुएशन में हम आज भी समझ सकते हैं कि ऐसा कुछ आज मार्केट कर सकता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे एक्सपायरी का देखते हुए अपर साइड डायरेक्ट एसएल ना होने के कारण और थोड़ा सा अज्यूम करके कि मार्केट को यहाँ से गिरना चाहिए, क्योंकि एक्सपायरी दिन क्या होते हैं, सभी लोग इसी एक्सपायरी में ट्रेड करेंगे, कोई पोजिशनल थोड़ा सा समझेगा नहीं कि मार्केट में मेरी पोजीशन में बहुत अच्छा प्रॉफिट नजर आ रहा है, चलो इसको कंटिन्यू रख लेते हैं। क्योंकि अगर अगली एक्सपायरी चलेगा मार्केट तो वहां पे क्या होगा, वो अपनी पोजीशन को कंटिन्यू रख सकते हैं। लेकिन अगर आज के दिन मार्केट निकल गया, फिर अगले दिन ऐसा लेगा कि आज तो कंप्लीटली निकल चुका, कल मुझे पोजीशन बनाना था, वो वहां पे बना नहीं पाएगा। तो ऐसा मैं समझ कर पोजीशन बना रहा हूँ। देखिए मैं गलत भी हो सकता हूँ और अगर सही होता हूँ तो बहुत अच्छा प्रॉफिट मैं यहाँ पे बना लूंगा। तो अभी अपना ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट नजर आ रहा है। कितना लॉस और कितना प्रॉफिट हम यहाँ पे रखने वाले हैं। देखिए जिस प्रकार के प्रीमियम हमारे पास है, अराउंड अराउंड हम यहाँ पे रखेंगे, देखिए सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये तो आराम से बन जाने चाहिए। अगर हमारा डायरेक्शन सही हुआ और जो हम अज्यूम करें वही मार्केट को करना है तो वो हो जाना चाहिए। अगर लॉस होता है, दोबारा से मार्केट ब्रेकआउट वगैरह करता है, तो मैं देखिए कुछ कह नहीं सकता, क्योंकि nifty में ज़्यादा गिरावट आ रहा है तो ऐसी केस में bank nifty थोड़ा बहुत अपने आप को होल्ड कर सकता है, और अगर होल्डिंग पावर आ गई मार्केट के अंदर तो फिर हमारा लॉस हो जाएगा। लेकिन हमें पोजीशन क्यों बनाना चाहिए, क्यों बना रहे हैं, वो आपको पता होना चाहिए कि मार्केट के अंदर जो अज्यूम करें अगर वो होगा तो प्रॉफिट होगा, अगर नहीं होगा तो मार्केट के अंदर हम कहीं ना कहीं गलत डायरेक्शन में बैठे हुए, मार्केट कुछ और करने जा रहा है और हम कुछ और सोच रहे हैं। मेरा प्लान सिंपल सा है कि एक्सपायरी के दिन क्या नहीं होंगे, दूसरे लोग अपनी पोजिशनल ट्रेड नहीं बना पाएंगे। और अगर मार्केट को गिरना है तो ये बहुत ही अच्छा दिन मार्केट के लिए हो सकता है। लेकिन क्या करता है मार्केट, पहले तंग बहुत करता है। अगर जाना भी होता है तभी मैं आपको बोलता हूँ पहले बहुत ज़्यादा तंग करता है। मार्केट ने बहुत टाइम तक होल्ड किया तो वो करना था वो कर लिया, अब मार्केट को गिरना तो चाहिए। लेकिन फिर भी देखिए लॉस वगैरह के लिए आपको रेडी रहना चाहिए। ऐसा कभी भी नहीं सोचना चाहिए कि मार्केट में मेरा ही प्रॉफिट बनेगा, मेरा कुछ होने वाला है नहीं। क्योंकि जब हम ओवर कॉन्फिडेंट होंगे मार्केट में तब हमारे लॉस होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। क्योंकि मैंने ऐसे ऐसे लॉस देखे हैं तो आप समझ नहीं सकते कि मेरा प्रॉफिट कितना होता था और लॉस एक दिन में कितना हो जाता था। तो वो पता होता ना जब मार्केट में कि वो चीज़ें भी हो सकती है, तो फिर आप ऐसी गलतियां नहीं करते जहाँ पे आप ओवर कॉन्फिडेंट होकर ये समझने लगते हो कि चलो यहाँ पे आज कुछ भी कर लेते हैं। तो वो काम नहीं करोगे ना तब तक आप मार्केट में आराम से बच जाओगे। जिस दिन आपने ऐसा लॉस लेना सीख लिया कि जो नहीं लेना चाहिए था, तो वो गलती भारी पड़ जाती है आगे आने वाले समय में और वो पूरा trading करियर खराब कर देती है। तो ये आपको समझना जरूरी है कि लॉस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप कैसे मैनेज करो। प्रॉफिट तो देखिए हो सकता है आप घर पर ले जा पा रहे हो, नहीं ले जा पा रहे हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन अगर हमने लॉस बड़ा बड़ा लेना शुरू कर दिया ना मार्केट के अंदर, वो पूरा साइकोलॉजी खराब करता है, तो उससे आपको बचना चाहिए। तो जब आपके पास प्रॉफिट का पैसा होता है या फिर आपके पास कोई बैकअप प्लान है या आपने मार्केट के लिए डिसाइड कर रखा है कि मैं इतना पैसा लगाने वाला हूँ, तब तो कोई दिक्कत नहीं होती। अदरवाइज क्या होता है, हम बेवजह का एक ऐसा लॉस ले लेते हैं जो हमें नहीं लेना चाहिए था, तो वो पूरा कंडीशन खराब करता है। थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। ऐसी मार्केट में मैं ज़रूरी है कि आपको बताऊं कि आपको ज़्यादा कैपिटल से ट्रेड नहीं करना है, थोड़ा सा कैपिटल बचा के रखना है, ओवर trading से बचना है, क्योंकि अभी तो देखिए प्रॉफिट नज़र आ रहा है, लेकिन जैसे ऊपर निकलेगा, मान लेते हैं आपने भी कोई सेलिंग का ट्रेड बना रखा हुआ, तो ऐसे केस में आपको भी बचना चाहिए। जो भी आपका एस एल है, टारगेट है, उसके अकॉर्डिंग पहले निकलना सीखो, पहले कुछ ना कुछ प्रॉफिट मार्केट से ले आओ, उसके बाद जो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा ना वो बहुत ज़्यादा होगा, वो आप समझ नहीं सकते, तो वो आपको अच्छा लगेगा, तो वहाँ पे आपको काम करने में अच्छा लगेगा, फिर आप ट्रेड भी अच्छी तरह से कर पाओगे। तो अभी थोड़ा अपना फोर्टी फाइव थाउजेंड के राउंड प्रॉफिट चल रहा है, तो थोड़ा चलने देते हैं इनको, थोड़ा वेट करते हैं, जब टारगेट के आसपास आ जाएगा तब मैं आपसे मिलता हूँ। तो यहाँ पे अपनी पोजीशन में एक लाख के आसपास प्रॉफिट चलना शुरू हो चुका है और मार्केट में कंटिन्यू गिरावट आ रहा है। तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, एक पोजीशन को काट लेते हैं मार्केट के अंदर, क्योंकि कुछ ना कुछ प्रॉफिट बुकिंग करना जरूरी है, चाहे हम कितना भी प्रॉफिट में बैठे हो, लॉस में बैठे हो, हमें हैंडल करना आना चाहिए अपनी पोजीशन को। अगर हैंडल करना नहीं सीखें तब तक बात बनेगी नहीं। तो जब तक मार्केट थोड़ा एक लाख से ऊपर चला है तब तक हम थोड़ी सी बातें कर लेते हैं मार्केट के अंदर पोजीशन क्यों बनाए, उसके बाद हम कंप्लीट पोजीशन को काट लेंगे, क्योंकि डायरेक्टली एक लेवल को टेस्ट करता है तो वहाँ से देखिए अब देखिए ट्रेड तो आप यहाँ पे सेलिंग का बनाओगे, अगर हमने जो अज्यूम किया है वही मार्केट हमें करता हुआ नजर आ रहा है तो ऐसे केस में सेलिंग का ट्रेड आप आराम से बना सकते हो। लेकिन फिर भी आपको क्या ध्यान रखना है कि अगर आपको बाय करना है तो कोई सपोर्ट के आसपास बहुत ही छोटा रिस्क लेके आप मार्केट में काम करोगे तभी आप सेफ रहोगे। अदरवाइज मार्केट के अंदर ये कहीं ना कहीं एक अच्छा सेलर बैठ चुका है जो आने वाले मार्केट को कंटिन्यू में गिरावट दे सकता है। अगर ये अच्छा सेलर नहीं बैठा होगा तो मार्केट में दोबारा इस लेवल का ब्रेकआउट हमें देखने को मिल जाएगा। अगर नहीं हो रहा है तब तो आप हम सही सोच रहे हैं कि मार्केट के दिन एक्सपायरी दिन काफ़ी लोग पोजिशनल ट्रेड करते नहीं, वो इसी एक्सपायरी का ट्रेड करते हैं और इसी एक्सपायरी में क्या होता है उनके पोजीशन जीरो या जो भी उन्हें प्रॉफिट मिलना होता है उनका निकल जाता है। लेकिन जब मान लेते हैं यही काम फ्राइडे के दिन मार्केट करता तो वहाँ पे अगर किसी को लंबा चौड़ा प्रॉफिट नजर आ जाता तो वो अपनी पोजीशन को पोजिशनल ट्रेड में कन्वर्ट कर देता, लेकिन यहाँ पे वो नहीं कर पाएगा क्योंकि इसी एक्सपायरी में उसे ले जाना पड़ेगा अपने प्रॉफिट को। तो ऐसे केस में मार्केट आज के दिन अपना एक मोमेंटम जो सेलिंग के लिए करना है वो कर सकता है, क्योंकि कल के दिन मार्केट ने क्या किया था, एक ही काम किया था, चालीस पाँच सौ के ऊपर लेवल को होल्ड किया था और जो भी सेलर आने वाले थे उनको मार्केट ने निकाला था। और ये चीज़ हमने कैसे फाइंड आउट की थी, क्योंकि ऑलरेडी जो मार्केट ने टॉप वगैरह बनाया था उसको एक्सपायरी दिन ही एग्जीक्यूट मार्केट ने किया था। तो आज के दिन मार्केट के पास अच्छा खासा मौका था ताकि मार्केट में वो एक अपना पैसा लगा पाए और दूसरे लोग वहाँ पे बैठ ना पाए। तो इस प्रकार मार्केट में समझकर हमने काम किया और अब मार्केट अगर हमारा प्रॉफिट कम करेगा तब हम निकाल देंगे। nifty में तो हमें कंटिन्यू सेलिंग नज़र आ रहा है तो वो अपना यहाँ पे निकल जाते हैं। देखिए ऐसा नहीं कि वेट नहीं किया जा सकता, लेकिन अच्छा प्रॉफिट नज़र आ रहा है तो ज़्यादा वो नहीं लेना चाहिए, हमें रिस्क भी नहीं लेना चाहिए, आराम से निकल जाओ मार्केट के अंदर। प्रॉफिट बहुत अच्छा बन रहा है, बेवजह डायरेक्ट सपोर्ट के आसपास मार्केट का भी बार एक स्ट्रक्चर बना के थोड़ा बहुत अपसाइड वगैरह का मोमेंटम करता है तो वहाँ पे हमें परेशानी देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर हम सही हैं तो हम आराम से हम यहाँ पे आगे आने वाले समय के लिए भी कुछ सेलिंग के ट्रेड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, और अगर हम गलत हैं तो मार्केट हमें आज के दिन ही नज़र आ जाएगी, कोई ब्रेकआउट वगैरह कर रहा है या थोड़ा सस्टेन वगैरह होता नजर आएगा, तब हम समझ आएंगे मार्केट ऐसा कुछ नहीं करने वाला है। अदरवाइज मार्केट में हमें कंटिन्यू सेलिंग देखने को मिलेगा दो चार दिन के लिए, उसके बाद दोबारा से फिर अपसाइड का मोमेंटम ऐसा कुछ हो सकता है। लेकिन वो आगे वाले जैसे जैसे चार्ट बनते जाएंगे तब हम देखते जाएंगे मार्केट क्या करे। अभी के लिए हमें इतना ही समझना है कि मार्केट के अंदर आज अगर हम ट्रेड करें तो सेलिंग साइड में पैसा बन सकता है। अगर मार्केट में आपको बाय करना है तो सपोर्ट वगैरह के आसपास आप ट्राई कर सकते हो। मार्केट के अंदर पोजिशन कब बनाया था, नौ बजकर उन्नीस मिनट के राउंड पोजिशन बनाया था, नौ बजकर तीस मिनट के राउंड हमने सभी पोजिशन को मार्केट में काट के निकल गए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।